हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं MP Police Exam 2021 की तैयारी के लिए मॉडल सेट पेपर 50, जिसमें जीके, जीएस, साइंस और एमपी जीके के महत्वपूर्ण प्रश्न लिए गए हैं, जो कि आने वाली MP Police Exam 2021 की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, प्रतिवर्ष सुल्तान अजलन शाह कप कहाँ आयोजित किया जाता है? पूछा गया आपसे, प्रतिवर्ष सुल्तान अजलन शाह कप कहाँ आयोजित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, मलेशिया देश में। प्रतिवर्ष सुल्तान अजलन शाह कप मलेशिया में आयोजित किया जाता है। सुल्तान अजलन शाह कप एक पुरुष हॉकी प्रतियोगिता है और ऑस्ट्रेलिया ने अब तक इसे सबसे ज़्यादा बार दस बार यह खिताब जीता है और 2020 में कोरोना महामारी के चलते यह कप आयोजित नहीं किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक दो, नोबेल शांति पुरस्कार 2019 के विजेता अबी अहमद अली का संबंध किस देश से है? पूछा गया आपसे, नोबेल शांति पुरस्कार विजेता 2019 में जो जिन्होंने यह अवार्ड जीता है वह अबी अहमद अली किस देश से संबंधित हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, इथियोपिया। अबी अहमद अली इथोपिया देश के प्रधानमंत्री हैं। उन्होंने यह अवार्ड उनके पड़ोसी देश इरिट्रिया के साथ विवाद, जो सीमा विवाद है, उसे शांति से हल करने के प्रयासों के लिए जीता है। 2020 में यह अवार्ड विश्व खाद्य कार्यक्रम को देने की घोषणा की गई है। यह संगठन भूखे लोगों को भोजन उपलब्ध कराता है। 2019 में इस संगठन ने अट्ठासी देशों में करीब 100 मिलियन लोगों को सहायता मुहैया कराई थी। तो आपको 2019 और 2020 दोनों का ही याद रखना है। 2019 में शांति का नोबेल पुरस्कार मिला है अबी अहमद अली को, जो कि इथोपिया देश के प्रधानमंत्री हैं, और 2020 में यह अवार्ड विश्व खाद्य कार्यक्रम को दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक तीन, हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? पूछा गया आपसे हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर वह है ऑप्शन नंबर तीन, ओडिशा। हीराकुंड बांध ओडिशा राज्य में महानदी पर बना है और यह भारत का सबसे लंबा बांध है। ओडिशा की राजधानी है भुवनेश्वर। ओडिशा के सीएम है नवीन पटनायक। ओडिशा के गवर्नर हैं गणेशी लाल। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक चार, दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, हुबली में। दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय हुबली में स्थित है। भारत में वर्तमान में रेलवे जोनों की संख्या 18 हो गई है। नवीनतम निर्मित रेलवे जोन दक्षिण तटीय रेलवे जोन है, जिसका मुख्यालय विशाखापत्तनम में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक पाँच, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक पर उल्लेखित सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? पूछा गया आपसे, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक पर उल्लेखित सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, मुंडकोपनिषद। भारत के राष्ट्रीय प्रतीक पर उल्लेखित सत्यमेव जयते शब्द मुंडकोपनिषद से लिया गया है। यह भारत का राष्ट्रीय वाक्य है, इसका अर्थ है सत्य की हमेशा जय होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक छह, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में कितने जिले हैं? पूछा गया आपसे केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में कितने जिले हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, लद्दाख में जिलों की संख्या दो है। लद्दाख की राजधानी है लेह, इसमें दो जिले लेह तथा कारगिल हैं। वर्तमान में लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं आर के माथुर अर्थात राधा कृष्ण माथुर और वर्तमान में लद्दाख के चीफ जस्टिस हैं पंकज मित्तल। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक सात, भारत ने किस देश के साथ पंचशील संधि पर हस्ताक्षर किए थे? पूछा गया आपसे, भारत ने किस देश के साथ पंचशील संधि पर हस्ताक्षर किए थे? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, चीन। पंचशील समझौते पर 19 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को हस्ताक्षर हुए थे। पंचशील समझौते पर पंडित जवाहरलाल नेहरू ने हस्ताक्षर किए थे। वह भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक आठ, कर्णम मल्लेश्वरी को पद्मश्री कब मिला था? पूछा गया आपसे, कर्णम मल्लेश्वरी को पद्मश्री कब मिला था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में। कर्णम मल्लेश्वरी को पद्मश्री अवार्ड वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे मिला था। कर्णम मल्लेश्वरी भारतीय महिला भारोत्तोलक हैं। वे ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली प्रथम महिला खिलाड़ी हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक नौ, मौलिक अधिकारों की सूची से संपत्ति के अधिकार को कब हटाया गया था? पूछा गया आपसे, मौलिक अधिकारों की सूची से संपत्ति के अधिकार को कब हटाया गया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, उन्नीस सौ अठहत्तर में। भारतीय संविधान के चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के द्वारा संपत्ति के अधिकार को एक संवैधानिक अधिकार के अधीन रखा गया है। वर्तमान में मूल अधिकारों की संख्या छह है। मूल अधिकार भारतीय संविधान में अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक दस, प्रिंटिंग से पहले पेज का पूर्व अवलोकन करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? पूछा गया आपसे, प्रिंटिंग से पहले पेज का पूर्व अवलोकन करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, control plus F two. Printing से पहले प्रिंट प्रीव्यू देखने के लिए control plus F two shortcut का उपयोग किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, कर्म योद्धा ग्रंथ निम्नलिखित में से किसके जीवन पर लिखा गया है? पूछा गया आपसे, कर्म योद्धा ग्रंथ निम्नलिखित में से किसके जीवन पर लिखा गया है? तो इसका राइट आंसर है option number C, Narendra Modi. Karma Yoddha ग्रंथ भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जीवन पर लिखा गया है और इस बुक का अनावरण केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किया था। यह भी आपको याद रखना है, यह भी पूछा जा चुका है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक बारह, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में कितने विटामिन होते हैं? पूछा गया आपसे, जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स होता है उसमें कितने विटामिन होते हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, आठ। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में आठ विटामिन होते हैं। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक तेरह, भारत में किस के सुझावों पर कृषि फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारित किया जाता है? पूछा गया आपसे, भारत में किसके सुझावों पर कृषि फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, कहती लागत और मूल्य आयोग के सुझावों पर सरकार द्वारा कृषि फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारित किया जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक चौदह, बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि कब से कब तक थी? पूछा गया आपसे, बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि कब से कब तक थी? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, 2012 से 2017 तक। बारहवीं पंचवर्षीय योजना की जो समय अवधि थी वह 2012 से 2017 तक थी और वर्तमान समय में पंचवर्षीय योजनाओं को समाप्त कर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक पंद्रह, पहला माइक्रो प्रोसेसर 4004 किस कंपनी के द्वारा बनाया गया था? पूछा गया आपसे, पहला माइक्रो प्रोसेसर 4004 किस कंपनी के द्वारा बनाया गया था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है option number D, Intel corporation के द्वारा। पहला माइक्रो प्रोसेसर 4004 इंटेल कॉरपोरेशन के द्वारा बनाया गया था। इंटेल कॉरपोरेशन का मुख्यालय कैलिफोर्निया संयुक्त राज्य अमेरिका में है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक सोलह, 2008 में पुलेला गोपीचंद बैडमिंटन अकादमी की स्थापना कहाँ की गई थी? पूछा गया आपसे, 2008 में पुलेला गोपीचंद बैडमिंटन अकादमी की स्थापना कहाँ की गई थी? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, हैदराबाद में। 2008 में पुलेला गोपीचंद बैडमिंटन अकादमी की स्थापना हैदराबाद में की गई थी। हैदराबाद तेलंगाना राज्य की राजधानी है और पुलेला गोपीचंद पूर्व बैडमिंटन खिलाड़ी हैं तथा यह world class shuttler PV Sindhu, Saina Nehwal तथा किदाम्बी श्रीकांत के कोच भी हैं। तो यह भी आपको याद रखना है, यह भी पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक सत्रह, तांबे का परमाणु क्रमांक क्या है? पूछा गया आपसे तांबे का परमाणु क्रमांक क्या है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, उनतीस। तांबे को सी यू के द्वारा दर्शाया जाता है और इसका परमाणु क्रमांक उनतीस होता है और यह एक सुचालक धातु होती है ऊष्मा और ताप दोनों ही के लिए, और इसका सर्वाधिक उपयोग तार बनाने के लिए किया जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक अठारह, कुमाऊं हिमालय निम्नलिखित में से किन दो नदियों के बीच स्थित है? पूछा गया आपसे कुमाऊं हिमालय निम्नलिखित में से किन दो नदियों के बीच स्थित है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, सतलज और काली नदियों के बीच। सतलज और काली नदियों के बीच के हिमालय को कुमाऊं हिमालय कहते हैं। हिमालय की सर्वोच्च चोटी माउंट एवरेस्ट नेपाल में स्थित है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन झारखंड के वर्तमान राज्यपाल हैं? पूछा गया आपसे निम्नलिखित में से कौन झारखंड के वर्तमान राज्यपाल हैं, तो राइट आंसर है option number A Draupadi Murmu. Draupadi Murmu Jharkhand राज्य की वर्तमान राज्यपाल हैं। झारखंड की राजधानी है रांची। वर्तमान सीएम है हेमंत सोरेन और इनकी पार्टी का नाम है झारखंड मुक्ति मोर्चा। तो यह भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक बीस, भारतीय सुधार संघ का निर्माण कब किया गया था? पूछा गया आपसे भारतीय सुधार संघ का निर्माण कब किया गया था, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, अठारह सौ सत्तर में। अठारह सौ सत्तर में केशव चंद्र सेन की अध्यक्षता में भारतीय सुधार संघ का गठन किया गया था। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक इक्कीस, निम्नलिखित में से जी का मान क्या है, जिसका अर्थ पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण उत्पन्न त्वरण है। तो आपको इसमें चार ऑप्शनों में से जी का मान बताना है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, नाइन पॉइंट एट मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। गुरुत्वीय त्वरण जी का मान होता है नाइन पॉइंट एट मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। चलिए आगे बढ़ते हैं। और जो जी का मान होता है वह वस्तु के रूप, आकार, द्रव्यमान आदि पर निर्भर करता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और यदि आप लोगों को MP Police Exam 2016, 2017, SSC GD constable exam 2019, SSC CHSL exam 2020 एवं अन्य सभी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर पेपरों के जीके, जीएस और साइंस के क्वेश्चंस की वीडियो देखना है तो आप उन्हें मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके वहां से देख सकते हैं। और आप इन सभी एग्जाम्स के मॉडल्स पेपर भी मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके वहां से देख सकते हैं। और इन सभी वीडियोस की PDF फाइल आप मेरा Telegram Channel ज्वाइन करके वहां से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, जिसके लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक बाईस, जनवरी 2020 में किस देश में सूखे के कारण ऊँटों को मारने का आदेश दिया गया? पूछा गया आपसे जनवरी 2020 में किस देश में सूखे के कारण ऊँटों को मारने का आदेश दिया गया, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, ऑस्ट्रेलिया। जनवरी 2020 में ऑस्ट्रेलिया देश में सूखे के कारण ऊँटों को मारने का आदेश दिया गया था।
ऑस्ट्रेलिया देश की राजधानी है कैनबरा और वहाँ के पीएम है स्कॉट मॉरिसन। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक तेईस, एन ईरा ऑफ डार्कनेस नामक पुस्तक किसने लिखी है? पूछा गया आपसे एन ईरा ऑफ डार्कनेस नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, शशि थरूर ने। एन ईरा ऑफ डार्कनेस नामक पुस्तक शशि थरूर के द्वारा लिखी गई है। इसके अतिरिक्त इनकी book the paradoxical prime minister भी बहुत प्रसिद्ध है, तो इसे भी आपको याद रखना है। The paradoxical sorry the paradoxical prime minister, तो इसे भी आप याद कर लें, यह भी शशि थरूर के द्वारा लिखी गई है और एग्जाम्स में पूछी जा चुकी है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक चौबीस, पाल राजवंश का संस्थापक कौन था? पूछा गया आपसे पाल राजवंश का संस्थापक कौन था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, गोपाल। गोपाल पाल वंश का संस्थापक था। इनकी राजधानी मुंगेर थी। गोपाल ने उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना की थी तथा पाल वंश का सबसे महान शासक धर्मपाल था, जिसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। तो यह आपको याद रखना है। गोपाल ने उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना की थी तथा धर्मपाल ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। तो ये दोनों ही विश्वविद्यालय पूछे जाते हैं, तो आप इनके बारे में याद रखें। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक पच्चीस, भारत के राष्ट्रपति भवन का निर्माण किस वर्ष पूरा हुआ था? पूछा गया आपसे भारत के राष्ट्रपति भवन का निर्माण किस वर्ष पूरा हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, उन्नीस सौ उनतीस में। भारत के राष्ट्रीय भवन का डिजाइन लुटियंस के द्वारा किया गया था और इसे 1950 ईस्वी तक वायसराय हाउस के नाम से जाना जाता था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक छब्बीस, मालवा नाम देने का श्रेय किसे जाता है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश राज्य का जो मालवा क्षेत्र है वह मालवा नाम देने का श्रेय किसे जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, होलकर वंश को। मालवा नाम देने का श्रेय होलकर वंश को जाता है। इस वंश का प्रथम शासक नरवर्मन था, यह चंद्रगुप्त द्वितीय का समकालीन था। तो यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक सत्ताईस, वर्तमान में मध्य प्रदेश में नगर निगमों की संख्या कितनी है? पूछा गया आपसे वर्तमान में मध्य प्रदेश में नगर निगमों की संख्या कितनी है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, सोलह। वर्तमान समय में मध्य प्रदेश में नगर निगमों की संख्या सोलह है। नगर निगम का अध्यक्ष महापौर होता है और वर्तमान मध्य प्रदेश में भिंड और दतिया नगर निगम प्रस्तावित है। तो अगर यह पास होती हैं तो मध्य प्रदेश में अठारह नगर निगम हो जाएंगी, परंतु अभी यह पास नहीं हुई तो आपको याद रखना है वर्तमान समय में मध्य प्रदेश में सोलह नगर निगम है और भिंड और दतिया की नगर निगम प्रस्तावित है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक अट्ठाईस, मध्य प्रदेश के किस विधानसभा अध्यक्ष का कार्यकाल सर्वाधिक लंबा रहा है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश के किस विधानसभा अध्यक्ष का कार्यकाल सर्वाधिक लंबा रहा है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन कुंजीलाल दुबे। मध्य प्रदेश के विधानसभा अध्यक्ष कुंजीलाल दुबे का कार्यकाल सर्वाधिक लंबा रहा है। कुंजीलाल दुबे मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष थे। वर्तमान में विधानसभा अध्यक्ष श्री रामेश्वर शर्मा हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक उनतीस, महेश्वर बांध मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? पूछा गया आपसे महेश्वर बांध मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है, तो इसका जो राइट आंसर वह है ऑप्शन नंबर दो खरगोन। महेश्वर बांध मध्य प्रदेश के खरगोन जिले के महेश्वर नामक कस्बे में नर्मदा नदी पर स्थित है और इससे 400 मेगावाट विद्युत उत्पादन किया जाता है, तो यह भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, दूध लोटावा प्रथा किस जनजाति में प्रचलित है? पूछा गया आपसे दूध लोटावा प्रथा किस जनजाति में प्रचलित है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो गोंड जनजाति में। दूध लोटावा प्रथा गोंड जनजाति में प्रचलित है। गोंड भारत की सबसे बड़ी जनजाति है तथा मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है। गोंड जनजाति की सर्वाधिक संख्या मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में है। आपको याद रखना है, यदि आपसे पूछा जाए मध्य प्रदेश में सर्वाधिक गोंड कहाँ पाए जाते हैं, तो आंसर होगा आपका छिंदवाड़ा जिले में। और छिंदवाड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए एक क्विज रखी है जिसका आंसर आप लोगों को मुझे कमेंट करके बताना है। तो आज की जो क्विज है वह है सौंदर्य की देवी नर्मदा रचना किसकी है? पूछा गया आपसे सौंदर्य की देवी नर्मदा नामक रचना किसकी है। चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपको इसका राइट आंसर मुझे कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन जरूर दबा लें ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। जय हिंद दोस्तों।